हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel eteacher में। दोस्तों लेकर आए हैं ज़रूरी जानकारी इस वीडियो में सभी साथियों के लिए, कर्मचारियों के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। वीडियो में पहली बार आए हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। आगे भी आपको सभी तरह की इन्फॉर्मेशन एजुकेशन रिलेटेड, कर्मचारी से रिलेटेड मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज इस वीडियो हम बात करने वाले हैं विद्यालय में नवनियुक्त कर्मचारी की Employee ID kaisebanaye। तो विद्यालय में नवनियुक्त कर्मचारी कोई भी हो, चाहे वो शिक्षक के रूप में हो या कोई कनिष्ठ सहायक एलडीसी के रूप में हो या कोई अदर रूप में भी हो, तो उसकी नवनियुक्त कर्मचारी की Employee ID kaisebanaye जाती है उसी को लेकर जो प्रश्न है उसके बारे में बताया गया है। तो बता देते हैं आपको इस वीडियो में कि सबसे पहले जो कर्मचारी को क्या करना है, नवनियुक्त कर्मचारी को Employee ID kaisebanaye। तो कर्मचारी द्वारा सबसे पहले सभी प्रकार के दस्तावेज तैयार रखने हैं, उसको जितने भी डॉक्यूमेंट होते हैं, डेटा उसको फीड करना होता है ऑनलाइन, तो ताकि क्या है कार्य जल्दी से हो सके। जैसे दस्तावेज नॉर्मली हमारे जो मुख्य रूप से दस्तावेज होते हैं, जैसे कि कर्मचारी की दसवीं बारहवीं की मार्कशीट है, उसका पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, बैंक की जो है पासबुक है, ज्वाइनिंग ऑर्डर है, नियुक्ति तिथि है और अन्य सभी आवश्यक दस्तावेज जो हम अपने पास रखते हैं। तो ये सब दस्तावेज पास होने ज़रूरी है ताकि फटाफट हम इसको क्लियर कर सकें, ईजिली फिलअप कर सकें। तो ये जो दस्तावेज आप अपने पास रखें सबसे पहले तो। अब फिर आपको क्या करना है, DDO लेवल पर यह कार्य किया जाता है, तो DDO लेवल पर यह कार्य किया जाएगा और ऑनलाइन कार्य होता है। एम्प्लॉय की जो आईडी बनती है, कर्मचारी की आईडी DDO लेवल पर बनती है, तो सबसे पहले उसे गूगल पर जाना है। गूगल यानी गूगल जो सर्च इंजन है, सर्च इंजन गूगल में हमें जाना है और गूगल पर एसएसओ लिखकर सर्च बटन दबाना, हमें सर्च करना है। मैं आपको स्क्रीनशॉट भी दिखा दूँगा इसके बाद, पहले एक बार देख लेते हैं ये पॉइंट, उसके बाद स्क्रीनशॉट से आपको इजीली समझ में भी आ जाएगा। तो गूगल में आप लिखिए एसएसओ और सर्च कर दीजिए। सर्च होने के बाद पश्चात आपको गूगल में जाना है, एसएसओ के अंदर राजस्थान सिंगल साइन यानी राजस्थान सिंगल साइन के नाम का बिंदु या पॉइंट मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है और उसका पेज फिर नंबर थ्री पॉइंट पर जैसे ही आप जाओगे तो ओपन होगा पेज और उसमें यूज़र नेम में आपके प्रिंसिपल सर यानी जो आपके स्कूल में DDO है उनकी आईडी और पासवर्ड डालनी है और कैप्चा लगाकर आपको लॉगिन कर देना है यूज़र नेम के अंदर सिंगल साइन करने के दौरान। इसके बाद नंबर फोर पॉइंट है कि लॉगिन होने के उपरांत उस आईडी में बहुत सारे ऐप्स आपको नज़र आएँगे, कई ऑप्शन नज़र आएँगे, लेकिन आपको विभाग की वेबसाइट में SIPF portal पर क्लिक करते हुए आगे प्रोसेस करना है। आपको SIPF portal में जाना है, वहाँ पर आपको ये कार्य करना होगा। अब नंबर फाइव, SIPF portal पर क्लिक आप जब क्लिक करोगे तो राइट की तरफ ऊपर प्रिंसिपल सर की जो कस्टमर आईडी दिखाई देगी, लेकिन आपको उस पर क्लिक नहीं करना है, आपको DDO login पर क्लिक करना होगा। यदि आप DDO login नहीं है तो आप ऐड रोल पर क्लिक करते हुए आपके विद्यालय के SIPF, विद्यालय के SIPF के जो आईडी पासवर्ड है वो लगा के DDO login कर सकते हैं। फिर आगे आपको स्टेप लेना है नंबर सिक्स, जिसमें आपको मेन्यू बटन पर क्लिक करके एम्प्लॉय को सॉरी एम्प्लॉय के ऊपर क्लिक करते हुए नवनियुक्त कर्मचारी के संपूर्ण डेटा जो है फिलअप करने हैं। यानी आपको मेन्यू बटन पर क्लिक करना है और मेन्यू खुलेगी जिसमें आपको कर्मचारी, नवनियुक्त कर्मचारी के डेटा फिलअप करना है। एम्प्लॉय का ऑप्शन दिखेगा आपको मेन्यू बटन में। एम्प्लॉय पर क्लिक करते ही आपको नवनियुक्त कर्मचारी के डेटा फिलअप का ऑप्शन मिलेगा। वो इस प्रकार है जिसमें आपके सारी डिटेल आ जाएगी एम्प्लॉय की, जैसे कि उसका नाम, फादर नेम, पैन नंबर है, उसके डिपार्टमेंट का नाम है, पोस्टिंग है, बेसिक डिटेल्स है, बेसिक फिक्स जो सैलरी मिलेगी वो है, ज्वाइनिंग डेट है, नॉमिनी डिटेल्स है, अन्य सभी प्रकार की जानकारी आपको इसमें भरनी है और सबमिट कर देनी है। विशेष नोट ये है कि कम, कर्मचारी के Employee ID का ये कार्य करने के पश्चात आपको ऑफलाइन मास्टर डेटा को भी भरकर आपके जिले के राज्य बीमा विभाग जो होता है यानी SIPF ऑफिस है वहाँ जमा भी कराना है और आपकी नवनियुक्त कर्मचारी की आईडी सात दिन में आ जाएगी। और इस तरह से ये कंप्लीट प्रोसेस करना है तो एक कर्मचारी की, नवनियुक्त कर्मचारी की आर जे वाली जो आईडी होती है वो कंप्लीट होके तैयार हो जाएगी। तो मैं अब स्क्रीनशॉट के माध्यम से भी बता देता हूँ कि ये किस प्रकार होगा। जैसे सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे सबसे पहले आपको आ, मैंने बताया था जैसे गूगल के अंदर जाके आपको एस एस ओ सर्च करना है, तो ये एस एस ओ है राजस्थान सिंगल साइन ऑन, यहाँ पर साइन ऑन लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आगे आपको इस तरह से दिखाई देगा, इस तरह से दिखाई देगा जिसमें आपको क्या करना है, login करना है। तो login आपको करना है, पासवर्ड डालने हैं और आपके कैप्चा डाल के login हो जाना है। तो यहाँ login आपको पता है आपके प्रिंसिपल सर के जो S S O I D number वगैरह है, कैप्चा वो डालना है। ये करने के पश्चात आपको नंबर थर्ड स्टेप पे जाना है। नंबर थर्ड में जैसे ही आप login हो जाओगे, login होने के पश्चात आपको दिखाई देगा इस तरह से साइन दिखाई देगा। वैसे कई सारे ऐप्स दिखाई देंगे, लेकिन हमें जाना है इसमें SIPF जो सबसे पहले दिखाई दे रहा है आपको फर्स्ट पॉइंट पे SIPF लिखा हुआ आ रहा है, इसी के ऊपर जाना है, आपको क्लिक कर देना है। तो आपको SIPF पर क्लिक करना है। इसके पश्चात आपको क्या करना है दोस्तों, SIPF पर क्लिक करने के पश्चात आपको नंबर फोर जो पॉइंट दिखाई देगा वो इस तरह से स्टेट इंश्योरेंस प्रोविडेंट का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, ये पेज जब ओपन होगा उसके पश्चात आपको जो सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है दोस्तों, यहाँ दिखा हुआ है कस्टमर आईडी दिखाई दे रही है, लेकिन यहाँ क्लिक नहीं करना, आपको करना है DDO, DDO के ऊपर क्लिक करना है, यानी DDO से login होना है तो DDO के ऊपर क्लिक कर देना है। State insurance and provident fund के अंदर DDO पे क्लिक करने के पश्चात हम आगे बढ़ेंगे। अब अब आगे बढ़ने के पश्चात हमारे पास जो अगला ऑप्शन आ जाएगा वो ये ऐसे मेन्यू खुल जाएगी, government of Rajasthan state insurance and provident fund का ये स्क्रीनशॉट जो मैं दिखा रहा हूँ आपको, इस तरह से आपको शो होगा। और यहाँ पर आपको नीचे डिटेल्स जो आ रही है, यहाँ आपको जाना एम्प्लॉय के अंदर, ये एम्प्लॉय का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा आपको, एम्प्लॉय के अंदर जाना है और एम्प्लॉय जब आप खोलोगे, इस पर क्लिक करोगे तो आपको आगे बढ़ना है और उसकी डिटेल आपको फिलअप कर देनी है। तो एम्प्लॉय के ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने अगला जो शॉर्ट है वो इस तरह से आएगा, यहाँ जो स्क्रीन नज़र आएगी वो इस प्रकार से आएगी, यानी स्क्रीन में आपको नज़र आ जाएगा कि ये जो डिटेल वगैरह है, कर्मचारी की डिटेल फिलअप करनी है वो दिखाई देगा, जिसमें उसके एम्प्लॉय नेम है, मैरिटल स्टेटस है, gender, Aadhaar number, date of birth, marriage की स्टेटस है, एम्प्लॉय टाइप है, place of birth, PAN number, father husband name है, डिस्ट्रिक्ट है, परमानेंट एड्रेस है, करस्पॉन्डेंस एड्रेस है, और इसके साथ स्टेट, तहसील, ईमेल, पिन कोड, मोबाइल, यानी सभी तरह की जो कर्मचारी की रिलेटेड डिटेल है वो सब शो हो जाएगी। और आपको नीचे सबमिट का बटन दिखाई दिया जाएगा और सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरह से उसकी डिटेल भी फिलअप हो जाएगी और उसका ये कर्मचारी की जो SIPF ID है बनाने का काम कंप्लीट हो जाएगा। और जैसा कि मैंने ऊपर आपको बताया है कि ये सब प्रोसेस करने के दौरान फिर आपको जो है मास्टर डेटा भरकर आपके ज़िले के राज्य बीमा विभाग में जमा कराना है और आपकी आईडी सात दिन में बनकर आ जाएगी। तो ये थे दोस्तों पूरे प्रोसेस है। इन प्रोसेस को आपको फॉलो करना है और आपकी कर्मचारी की जो आईडी होती है SIPF पर जो आईडी बनती है वो कंप्लीट बनकर तैयार हो जाएगी। ये कंप्लीट प्रोसेस है। एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ अंतिम में, जल्द में अगर आप ना करें तो आराम से करें, ये काम ऑनलाइन काम है, गलत ना हो तो आपको गूगल में जाना है, एसएसओ लिखकर सर्च करना है, राजस्थान सिंगल साइन नाम का बिंदु आएगा, उसके बाद यूज़र नेम है प्रिंसिपल सर की आईडी पासवर्ड टाइप करके कैप्चा लगा के login हो जाना है। login होने के बाद जो ऐप्स नज़र आएंगे उनमें आपको SIPF portal पर क्लिक करके आगे जाना है। वहाँ पर आपको प्रिंसिपल सर की कस्टमर आईडी दिखाई देगी, लेकिन वहाँ पर क्लिक नहीं करना है, आपको केवल DDO login करना है। DDO login करने के पश्चात आपको मेन्यू बटन पर क्लिक करके एम्प्लॉय में जाना है और वहाँ पर क्लिक करते हुए कर्मचारी की संपूर्ण डेटा को जो है नया डिटेल एम्प्लॉय वो सब फिलअप कर देनी है और आपकी जो है प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी। सबमिट का बटन क्लिक कर देना है। तो इस तरह इस तरह से आपकी आईडी बन जाएगी दोस्तों। तो ये था पूरा प्रोसेस इस वीडियो में, कर्मचारी की न, जो नवीन कर्मचारी थे उनकी आईडी कैसे बनती है। Thank you for watching our channel e teacher. Video अच्छा लग गया हो तो आपको एक ज़रूर कहूँगा कि लाइक ज़रूर करें, चैनल अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you for watching our channel.